उसका जो है वो दुश्मन समझा जाता है, वो भी उसके सामने घुटने टेकने पर इंडिया के सामने मजबूर हो जाता है और कहता है कि प्लीज़ आप इस चीज़ को रिकंसिडर कीजिए, आप जो बाइकआउट कर रहे हैं हमारे, हमारी प्रोडक्ट्स का वो मत कीजिए। तो ये एक बहुत ही
पाकिस्तान की पत्रकार का वीडियो देखा और उन्होंने बताया कि चाइनीज़ अब रिक्वेस्ट कर रहे हैं भारत से कि ये बायकॉट इंडियन प्रोडक्ट की मुहिम बंद करो। हालांकि मेरे हिसाब से तो ये बिल्कुल बंद नहीं होनी चाहिए और भारत इसकी वजह से खुद मतलब अपना प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहा है और मेड इन इंडिया प्रोडक्ट को प्रमोट करने का हमें काफ़ी मौका मिल रहा है। तो दोस्तों ये सब मुहिम क्यों चालू हुई आपको रीज़न बताने की ज़रूरत नहीं है। भारत पाकिस्तान के का बाद, भारत पाकिस्तान के बाद जो बॉर्डर पर अब टेंशन स्टार्ट हुई है चाइनीज़ बॉर्डर पर, वहाँ पर पहले गोलियाँ नहीं चलती थी, अब तो गोलियाँ भी चल गई और लोग भी मर गए। गलवान वैली हो, यहाँ सिलीगुड़ी हो या अरुणाचल हो, नेपाल हो, ऐसी कई जगह है जहाँ पर चाइनीज़ आर्मी काफ़ी मतलब एग्रेसिव दिखी। और यहाँ पर आपको याद होगा गलवान वैली में हमारे 30 सैनिक मारे गए थे और उनके भी मतलब 50 से ज़्यादा सैनिक मारे गए थे, जिसको चाइना और पाकिस्तान मतलब नहीं मानते, दुनिया मानती है। तो हमारे जो सैनिक वीर गति को प्राप्त हुए थे उनकी रिस्पेक्ट में जो इंडियन के दिमाग में घुसा छोटी-छोटी चीज़ों में, मतलब स्पेशली इसका क्रेडिट तो मैं जो ट्रेडर्स हैं उन्होंने माल ही बुलवाना बंद कर दिया, तो वो माल ऑटोमेटिकली इंडिया में डिमांड बढ़ी, इंडिया में प्रोड्यूस होने लगा। भाई राखी, गणेश जी में जो भी झालर और दिवाली की लाइट्स और ईद की इवन टोपी, चाइनीज़ टोपी आने लगी जाली वाली, तो मतलब वो हर चीज़ में घुस गए थे छोटी-छोटी चीज़ों में। क्रैकर्स, फायर क्रैकर्स, फटाके भी आते थे, चाइनीज़ पतंग उड़ाने वाला मज्जा, मतलब आप सोच भी नहीं सकते कौन-कौन से चाइनीज़ प्रोडक्ट आपके घर में आ चुके हैं। तो चलिए दोस्तों पहले ये पूरा वीडियो देखते हैं, फिर वीडियो के अंतिम भाग में करते हैं और भी कुछ बात।
बहुत ही इंटरेस्टिंग और दिलचस्प है। एक्चुअली ये रिपोर्ट नेशंस को, कंट्रीज़ को ये बताती है कि अगर आप इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग हैं और आपके पास ट्रेड टूल्स मौजूद हैं तो आप दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकत को घुटने टेकने पर कैसे मजबूर कर सकते हैं। लेकिन ये उन लोगों के लिए जो इसको समझ सकते हैं, जो सबक हासिल करना चाहते हैं और जो वाकई दुनिया में तरक्की करने के लिए इन टूल्स पर अमल करना चाहते हैं। आपके सामने मैं एक रिपोर्ट रख, रख रही हूँ जो कि चाइना और इंडिया के बीच है। इसकी वजह यह है कि कहा यह जा रहा है कि चाइना ने इंडिया से रिक्वेस्ट ये की है कि वो अपनी जो ट्रेड पॉलिसी है उसको रिकंसिडर करें। ग्लोबल टाइम्स डॉट सी एन जो कि चाइना का ऑनलाइन टैबलॉइड है जिसमें न्यूज़ और आर्टिकल्स पब्लिश होते हैं, वहाँ पर एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है जिसमें चाइना ने ये रिक्वेस्ट की है इंडिया से कि time for New Delhi to reconsider its anti China economic policy.
ये बात चाइना ने क्यों कही, मैं आपको बताई देती हूँ कि इसके पीछे क्या डिटेल्स हैं। इसकी वजह यह है कि इस मर्तबा दिवाली पर इंडिया में एक ये ख़याल पाया जाता था, एक ये सोच थी कि क्योंकि हम देखते रहे कि पिछले कुछ अरसे में चाइना और इंडिया के ताल्लुकात कैसे रहे, काफ़ी कशीदगी रही और काफ़ी ख़राब हालात रहे, तो इस वजह से वहाँ पर ये सोचा गया, ट्रेंड चलाया गया, ये अवेयरनेस पैदा की गई कि चाइना की प्रोडक्ट्स का इस दफ़ा बायकॉट करना है। अब आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में कोई भी फेस्टिवल जब होता है, चाहे वो ईद हो, दिवाली हो, होली हो, क्रिसमस हो, न्यू ईयर हो, तो उस वक्त उस कंट्री के जो लोग हैं वो भरपूर तरीके से अपना ख़रीदारी करते हैं और जिस कंट्री के ज़ाहिर है कि वो चीज़ें ख़रीदते हैं उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचता है। अब इंडिया के पास एक स्ट्रेंथ जिसको जिस पर बड़ी तनकीद की जाती है, पाकिस्तान की तरफ से बड़ा क्रिटिसाइज़ किया जाता है कि देखिए इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो कितनी ज़्यादा है, इस वजह से पावर्टी भी है वगैरह वगैरह। आप ये सोचिए कि इंडिया की इतनी बड़ी पॉपुलेशन जो अरबों में है, उसकी वजह से वो पॉपुलेशन उसकी स्ट्रेंथ भी किस तरह है। वो इस तरह है कि जब इंडिया में ये अवेयरनेस पैदा की गई, ये ट्रेंड चलाए गए और ये कहा गया कि इस मरतबा चाइना की जो प्रोडक्ट्स हैं उसका बाइकआउट करना है, तो चाइना को जो लॉस हुआ है उसकी जो रिपोर्ट्स हैं वो ये कहा जा रहा है कि इंटरनेशनल मीडिया जो कोट करा है वो ये कहा जा रहा है कि तकरीबन फिफ्टी थाउजेंड करोड़, पचास हज़ार करोड़ का लॉस हुआ है इस मरतबा चाइना को। लेकिन मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ फिगर्स हैं, कहीं पर यह भी लिखा गया है कि seven to eight billion dollars जो है वो लॉस हुआ है चाइना को इंडिया की इस एंटी चाइना इकोनॉमिक पॉलिसी की वजह से कि जो उसकी प्रोडक्ट्स जो हैं वो इस मरतबा बाय नहीं की गई। ये एक बहुत बड़ा टूल है, यानी ये कि आप ये देखिए कि अब चाइना और इंडिया इसके बावजूद कि दोनों के बीच इतनी राइवलरी है, वो ये जानते हैं कि वो एक दूसरे के ऊपर किस तरीके से डिपेंड करते हैं। और शायद इसको अगर हम एक ब्रॉडर एस्पेक्ट में देखें, एक लार्जर स्पेक्ट्रम में देखें, तो हम इसको इस तरह भी ले सकते हैं कि शायद यही इकोनॉमिक पॉलिसीज़ या एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करने की पॉलिसी जंग को रोके रखेगी, जंग नहीं होने देगी, लड़ाई झगड़ा नहीं होने देगी। इस तरह की चीज़ें भी हम सोच सकते हैं जो कि एक पॉजिटिव इसका एंगल है। लेकिन क्योंकि हम इस वक्त ये बात करें कि किसी भी नेशन के लिए उसकी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जो हैं वो उसको किस तरीके से कितना फ़ायदा पहुंचा सकती हैं। अगर हम पाकिस्तान को लें तो पाकिस्तान को इसको इस तरह देखना चाहिए कि क्या हम इससे कोई फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। ये चीज़ हमें कुछ सोचने पर मजबूर करती है। मसलन अगर हम ये देखें कि जो इंडिया और चाइना के बीच एक्सपोर्ट इंपोर्ट है वो क्या है। India biggest exports to China are cotton, और दूसरी भी हैं बहुत सारी चीज़ें, लेकिन कॉटन मैंने इसलिए कहा कि पाकिस्तान भी ये समझता है कि पाकिस्तान तो कॉटन में मालामाल है, बहुत अच्छी कॉटन पैदा होती है पाकिस्तान में, लेकिन हम कॉटन को अपनी दूसरों के लिए अपनी वीकनेस नहीं बना सके ना, यानी दूसरे जो है वो हमसे कॉटन इंपोर्ट करें और वो हम पे डिपेंड करें, हम अपने आप को वहाँ तक नहीं पहुँचा सके, वहाँ पर नहीं ले जा सके। क्यों ऐसा है? अच्छा, ले दे के हमारे पास एक ही चीज़ रह जाती है और वो है स्पोर्ट्स का सामान कि जी जो फुटबॉल वर्ल्ड कप होता है वहाँ पर देखिए पाकिस्तान का फुटबॉल जाता है, कितनी अच्छी किस्म का, हम कितने ज़बरदस्त किस्म के फुटबॉल।
देखा, काफ़ी अच्छा एक्सप्लेन किया। और भारत पाकिस्तान के बीच भी ट्रेड बंद है, उसका जिम्मेदार पाकिस्तान है, भारत कहीं से भी नहीं है और पाकिस्तान को ही इसका सबसे ज़्यादा घाटा है। इसका रीज़न मैं आपको बता देता हूँ। हालांकि ट्रेड होनी चाहिए दोनों मतलब आइदर इंडिया हो, चाइना हो, पाकिस्तान हो, इससे आपको भी पता है कि देशों में मतलब डेवलपमेंट अच्छे होते हैं, व्यापार अच्छा होता है, बिजनेस के नए आइडिया आते हैं और बहुत सारे लोगों को फ़ायदा होता है। लेकिन इंडिया चाइना में ये कंडीशन है कि इंडिया मतलब वहाँ से ज़्यादा सामान लेता है, यहाँ से कम देता है, तो और उसके बाद इनका चाइनीज़ आर्मी का एग्रेशन भी सहो तो उससे अच्छा इनकी चाइनीज़ आर्मी के एग्रेशन को जवाब दो और जो पब्लिक है, पब्लिक में अवेयरनेस फैलाओ कि चाइनीज़ प्रोडक्ट का बायकॉट ये हम ऑफिशियल तौर पर नहीं कर सकते। गवर्नमेंट ऑफिशियल तौर पर चाइनीज़ का बायकॉट नहीं कर सकती क्योंकि ये कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, उसके खिलाफ हो जाएगा। लेकिन जो पब्लिक सेंटिमेंट है वो चाइनीज़ के खिलाफ है। तो अब अगर बंदा मोबाइल भी खरीदेगा तो पता करे कि भाई ये कंपनी चाइनीज़ है कि नहीं। नहीं, मुझे चाइनीज़ नहीं चाहिए, मुझे अमेरिकन चाहिए, कोरियन चाहिए, इंडोनेशियन चाहिए और कोई कंपनी जापानीज़ चाहिए, लेकिन चाइनीज़ नहीं होनी चाहिए। इस तरीके की सोच लोगों के दिमाग में आई, भले बहुत सारे लोगों के दिमाग में ना आई हो, बीस परसेंट लोगों के दिमाग में आई हो, तो वो बीस परसेंट का भी इफेक्ट बहुत बड़ा जाता है। लोग अगर मार्केट में जा रहे हैं तो उनको चाइनीज़ प्रोडक्ट नहीं चाहिए, दुनिया के दूसरे दूसरे देशों के प्रोडक्ट वो ले लेंगे। तो ये छोटी छोटे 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 बेबी स्टेप से आप समझ सकते हो चाइना को पचास हज़ार करोड़ का मतलब घाटा हुआ है और मुझे लगता है आने वाले समय में ये घाटा बढ़ता जाएगा, क्योंकि ये जो पचास हज़ार करोड़ का माल है जो लोग हर साल ख़रीदते थे, ऐसा तो है नहीं कि उन्होंने ख़रीदा ही नहीं, वो ख़रीदा होगा, वो मेड इन इंडिया होगा ज़्यादातर और दूसरे देशों का होगा, तो उसी पर अब डिपेंड, उसी उसी मतलब फैक्ट्रीज, उसी क्या बोलूँ मैं, उसी सिस्टम को आगे बढ़ाएं और ये पचास हज़ार करोड़ से एक मतलब और आगे बढ़ें और पचास का दुगना हो जाए तो और भी अच्छा रहेगा। तो चाइनीज़ फिर मतलब उस कुछ ना कुछ बॉर्डर पर भी ढीले पड़ेंगे और एक लिमिट ऐसी रखें कि हमें उन पर डिपेंडेंट ना रहना पड़े। अगर वॉर जैसी सिचुएशन आ जाए तो ये शायद सप्लाई चेन तोड़ दें और हम उन, उन पर इतने डिपेंडेंट हो जाएं कि वो चीज़ें हमारे यहाँ स्टार्ट ही ना हो पाएँ। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा मतलब इंडिया की जो पब्लिक है, इंडिया के जो ट्रेडर्स हैं, उनका मतलब कदम है और इंडिया के ट्रेडर्स ने बताया कि ये पचास हज़ार करोड़ का चाइना को घाटा पड़ा है। तो मेरे हिसाब से तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ है, पॉजिटिव न्यूज़ है। और लोग अब यहाँ पर अगर वो मतलब नए व्यापार चा, मतलब चाइनीज़ आइटम के प्रोडक्ट या चाइनीज़ प्रोडक्ट के काउंटर में स्टार्ट करते हैं तो वो भी हमारे लिए फ़ायदेमंद है। तो मेड इन इंडिया को इससे काफ़ी हेल्प मिलेगी और मेड इन इंडिया ने ही मतलब मुझे लगता है जो आत्मनिर्भर भारत का जो कदम है उसी की वजह से ये चीज़ें आपको भी पता है कि हुई हैं। अब छोटी छोटी चीज़ जैसे आप समझ सकते हो, मतलब हम अगर वहाँ से छोटी छोटी चीज़ें लेना बंद कर दें, जो चाइनीज़ केवल इंडिया फेस्ट इंडियन फेस्टिवल को देखकर टारगेट करता है तो वो चाइना के लिए बहुत बड़ा घाटे का सौदा है। चाइनीज़ अब स्पेशली ऐसी ऐसी चीज़ें बनाता है जो इंडियन फेस्टिवल को ही टारगेट करके वो बनाई जाती है और कहीं वो सेल नहीं होगी तो चाइना को तो वो प्रोडक्ट मतलब वे, वेस्ट हो गया होगा, उन्होंने तो बना के रख लिया।
कि यहाँ बिकेंगे और इंडिया वालों ने खरीदी नहीं, तो अब वो आप समझ सकते हो कि उनकी फैक्ट्री से वो बना हुआ माल वेस्ट हो जाएगा। तो गाइज़ आपके क्या comment है? हालांकि आपको भी पता है कि अभी भी हम बहुत सारी चीज़ों पर निर्भर हैं और मोदी जी का जो आत्मनिर्भर इंडिया का और ये मेड इन इंडिया की कैंपेनिंग है, अगर ये कुछ अब इतना जल्दी तो रिजल्ट आएगा नहीं कि आप चाइना के जो इतने बड़े इंडस्ट्री को दो तीन साल में टक्कर दे दो। आपको भी पता है कि इन चीज़ों में समय लगता है, स्पेशली इंडिया जैसी कंट्री जहाँ आपको एक मतलब कुछ।